स्वास्थ्य खंड ज्वालामुखी के अंतर्गत आने वाले आरसी बीएड कॉलेज धनोट में खंड चिकित्सा अधिकारी ज्वालामुखी डॉक्टर संजय बजाज के आदेशानुसार बीएड कॉलेज की प्रिंसिपल शिखा शर्मा की अध्यक्षता में विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया गया। इस दिवस पर खंड स्वास्थ्य शिक्षक ज्वालामुखी सुरेश चंदल ने बच्चों को तंबाकू के प्रयोग से होने वाले दुष्प्रभाव के बारे में विस्तार पूर्वक जागरूक किया। उन्होंने कहा कि जागरूकता करने से हम कुछ हद तक नशे की तरफ जाने वाले लोगों को बचा सकते हैं।
बीएमओ ज्वालामुखी के आदेशानुसार आज आरसी बीएड कॉलेज धनोट में वर्ल्ड नो तम्बाकू डे के रूप में मनाया गया और इस डे पर कॉलेज के बच्चों का डेक्लामेशन कंपटीशन भी करवाया गया, साथ में पेंटिंग कंपटीशन भी करवाया गया और स्वास्थ्य विभाग की तरफ से सभी बच्चों को प्राइज भी दिए गए। बच्चों को अवेयरनेस दी गई कि आज के जो युवा है, 80 परसेंट युवा किसी न किसी प्रकार का नशा कर रहे हैं, चाहे वो बीड़ी का नशा है, सिगरेट का नशा है, गुटखा, खैनी, भांग, चिट्टा, शराब, बियर या टेबलेट के माध्यम से नशा करने की बात हो या इंजेक्शन के माध्यम से नशा करने की बात हो, आज के युवा जो है 80 परसेंट युवा जो है किसी न किसी प्रकार का नशा कर रहे हैं। और ये हमारे लिए सोचने का विषय है, जो आज के युवा कल देश का हिस्सा बनेंगे, समाज का हिस्सा बनेंगे, वह इसी तरह से यदि नशा करते रहे तो आने वाला समाज कैसा होगा, ये हमारे लिए सोचने का विषय है। और बच्चों को बताया गया कि नशा करने से ज़्यादातर कैंसर होता है, जैसे कि मुंह का कैंसर, लंग्स का कैंसर या अटैक आ जाना, किडनी का कैंसर, लीवर का कैंसर, जितने भी कैंसर होते हैं ज़्यादातर नशा करने से होते हैं। तो हमें नशे से बचना चाहिए। और ये पाया गया कि दुनिया में आज 80 लाख लोगों की मृत्यु जो हर साल हो रही है, तम्बाकू, बीड़ी, सिगरेट से होने वाली बीमारियों की वजह से जो मृत्यु हो रही है, या दुनिया में लगभग 80 लाख लोगों की हर साल हो रही है। तो हमें किसी भी प्रकार का नशा नहीं करना चाहिए और नशे के बारे में, नशे के जितने भी दुष्प्रभाव होते हैं उसके बारे में बच्चों को अपने अपने क्षेत्र में, अपने अपने एरिया में जागरूक करने की सलाह दी। धन्यवाद।